के जी अफ का पूरा नाम कोलार गोल्ड फिल्ड्स है और फिल्म में इसके दूसरे अध्याई का नाम के जी अफ चैप्टर टू रखा गया है यस यानि रौकी भाई को जिन्होंने हिंदी में आवाज दी है उनका नाम सचीन गोले हैं आप उनकी एक जलब यहाँ देख सकते हो के जी अफ चैप्टर टू के डारेक्टर परसांत नील सर ने कोलार गोल्ड फिल्ड्स में सोने की खानों को दिखाने के लिए हाई टेक टेकनोलोजी के साथ-साथ वी एफेक्स यूज किये थे लीड कास्ट के अलावा इस फिल्म में 800 से जादा जूनियर आर्टिस्ट को लिया गया जिने आप यहाँ देख रहे हो बाकि इतने आर्टिस्ट को बाहुवली और बाहुवली टू में भी हायर नहीं किया गया था इतना ही नहीं जादतर फिल्म मेकर्स अबजेक्ट मॉडलिंग और कॉपी पेश से ही लोगों की भीड को मूवी में दिखाते है एरी एलेक्सा SXT जैसी हाई डेफिलेशन कैमरे को सिनेमेटोग्राफर भूवन गोंडा ने कंधे पर रखकर सारे एक्शन सीन सूट किये थे ताकि सौल्ट परफेक्टली लिया जा सके इतना ही नहीं इस एक कैमरे का वजन ही 40 किलो ग्राम है वैसे इस फिल्म में 150 से जादा कैमरे यूज हुए हैं जिने डिफरेंट डिफरेंट एंगल दिखाने के लिए इस्तमाल किया गया था मैं आपको बता दू कि भूवन गोंडा सर डेरेक्टर साहब की पसंदीदा सिनेमेटोग्राफर है उन्होंने KGF चेप्टर 1 को बनाया था इसके अलावा प्रभास के साथ उनकी अगली फिल्म सालार में भी भूवन गोंडा ही सिनेमेटोग्राफर है फिल्म के कॉस्ट्यूम डिजाइनर नवीन सेटी है इनके अलावा योगी जी राज भी थे आप उन्हें और उनकी टीम को कलाकारों को कॉस्ट्यूम पहनाते वे देख रहे हो यहां उनके द्वारा अधिरा यानि संजदद को तयार किया जा रहा है मैं आपको बता दू कि उनके सूट का वजन यानि अधिरा के सूट का वजन ही 25 किलो गराम था जिसमें लेदर, कॉटन, जूट, इत्यादी यूज किये गए है उस कपड़े को बनाने में स्रीनीधी सेटी और यस का कॉस्चूम डिजाइंग सान्या सरधारिया ने किया है उन्होंने लीट कास्ट को मौडन और रेट्रो लुक बखुबी और पूरे परफेक्शन के स्याद दिया था तभी तो इस फिल्म के लुक से लेकर स्टाइल तक फेमस हो गए है वैसे तो फिल्मों में कार चेजिंग सिक्वेंस को वी एफेक्स स्टूडियो में ही सूट करके दिखाया जाता है बट इस फिल्म में ओरिजिनिलीटी का पूरा ध्यान रखा गया था यहाँ पर आप जिस कार को देख रहे हो जिसमें की रौकी रीना को बचाने जाता है दरसल यह फोड मुस्तांग 1969 है जो की काफी महंगी कार है मुक्यता केजी अप चेप्टर टू फिल्म की सूटिंग कोलार गोल्ड फिल्स के अलावा बैंगलूरू, हैदराबाद और मैसूर में सूट किया गया है जिसके बारे में आप आगे जानोगे वैसे तो मुवी में कोलार गोल्ड फिल्स के कुछ ही डिश्टेंस पर रौकी का रॉयल प्लेस था बट असल में उनके घर को दिखाया जो गया है वह लोकेशन हैदराबाद के ताज फलकनूमा पैलेस का है बट फिल्म में हमें ये दोनों चीश एडिटिंग के जरिये एक साथ यानि अगल बगल में दिखाई गई थी मुवी का यह सीन उस समय का है जब रौकी को देखकर लगता है कि वह अब सब कुछ हार चुका है बट वह इनायत अली से डील करने दूबई चला जाता है तो वहाँ जो बीच वाली लोकेशन पर यह वाली सुटिंग आप देख रहे हो वह एक्चुली इंडिया का ही लोकेशन है करनाटक के पाडुकेरे बीच के मलपे में इस वाले सिक्वेंस की सुटिंग हुई थी अब क्लाइमिक्स के इस सीन को देखिए आपको क्या लगता है कि क्लाइमिक्स बनाना कितना डिफिकल्ट होगा फिलमेकर्स ने अपने टोटल बजट का 15% हिस्सा क्लाइमिक्स के लिए ही बचा कर रखा था यानि सिर्फ क्लाइमिक्स पर ही 12 करोड रुपय खर्च कर दिये गए थे एंड लाश्ट वाला फाइटिंग सीन ने जहां पर अधीरा और रोकी को लड़ते विद दिखाया गया है जो की काफी दमदार फाइटिंग सिक्वेंस में से एक है तो इस जगह पर दोनों ने दमदार फाइटिंग तो करी है बट जानकर आपको अच्छा लगेगा कि इस एक्षन सीन के लिए ना तो यस और ना ही संजयदत ने कोई डबल बॉड़ी इस्तमाल किया है यानि कि यहां कोई भी डबल बॉड़ी नहीं है ब्यूटी पेजेंट स्रीनीदी जी जिन्होंने इस फिल्म में रीना का किरदार निभाया है जो कि रॉकी की वाइफ रती है यहां उन्हें आप बिहाइंड दसीन में देख रहे हो वो अपने सौट को खुद से देख भी रही है और यह क्लिप होली का है वो और उनकी टीम यानि केजी अफ टीम ने इस साल सेट पर ही होली खेला था उन्हें गुलाल लगे वे आप देख रहे हो और मैं आपको बता दू कि स्रीनीदी जी इस फिल्म के लिए बड़ी बड़ी साथ फिल्मों का आउपर अब तक ठुकरा चुकी है ताकि वो रौकी के साथ स्क्रीन सेर कर सके क्लैमिक्स का यह धासू सीन है जिसके सौट्स और रील आजकल खुब वाइरल हो रहे है यह सीन फिल्म में आपको कुछ ऐसे दिखाया गया था यहाँ पर रौ की खतरनाक लुक में मिनिश्टर को मारने फोंसता है तो फिल्म में दिखाये जाने वाला यह सीन एक रियल लोकेशन का है यानि कि इसे VFX स्टूडियो में बनाया नहीं गया था बलकि यह लोकेशन मैसूर के इनफोसिस कैमपस का है जो कि करनाटक में इस्थित है इस जगह पर AK-47 की धेर लगी वी है और यहाँ पर कुछ पुराने जमाने की जीप और एमबेसेटर कारे भी दिख जाएगी आप लोगों को तो यह इसी सूटिंग लोकेशन का BTS है यह इनफोसिस कैमपस मैसूर का बाहरी एरिया है इस जगह पर Rocky रेट कलर के सूट में नजर आये थे जो कि इन दिनों काफी ट्रेंड कर रहा है इस तरह के कॉस्ट्यूम इस तरह का आउटफीट आजकर लड़के खुब पसंद कर रहे हैं यहाँ वह काफी हैंसम लगे हैं तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ इनफोसिस कैमपस मैसूर के अंदर का ही एरिया है पहले बाहर वाला एरिया जो आपको मैंने अभी दिखाया और यह उसके अंदर का है यह काफी प्राइम लोकेशन है आप इस जगह को देखकर भी खुद समझ सकते हो आप लोग यह लोकेशन देख रहे हो असल में यह केजी अफ यानी कोलार गोल्ड फिल्स का लोकेशन है इसी जगह पर मूवी का 50% हिस्सा बना है यह करनाटक के कोलर में एसी एक असली जगह है यहाँ पर सच में सोने की बहुत सारे खदाने थी कभी तो केजी अफ चेप्टर 1 और केजी अफ चेप्टर 2 की पूरी स्टोरी कोलार गोल्ड फिल्स में बनी सोने की खदानों पर आधारी थै यह लोकेशन बैंगलूर से लगवक 100 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है और केजी अफ चेप्टर 2 का भी सेट यहीं है वैसे तो केजी अफ की स्टोरी कालपनिक है लेकिन कहीं न कहीं इसे आप लोग रियल कोलार गोल्ड फिल्स से रिलेट कर पाऊगे साल 1981 की प्राइम मिनिस्टर रमिका सेन यस को इंडिया का सबसे खतरनाक क्रिमिनल बता कर उनके खिलाप डेथ वारेंट सिगनेचर करती है लेकिन उससे पहले यस गलूरा को मार कर कोलार गोल्ड फिल्स के उपर अपना सामराज जिखडा कर लेता है और फिर कोलार गोल्ड फिल्स से निकलने वाले सोने को अपनी मनमर्जी कीमत पर वबेचता है रियालिटी से भी आप लोगों को रूबरू करवाओं तो 1979, 1980 और 1981 में गोल्ड की रेट बहुत तेजी से बढ़ी थी 1902 में कोलार नामक इस जगह पर गोल्ड माइनिंग सुरू हुए थी माइनिंग के लिए बड़े-बड़े एक्विपमेंट्स लगाए गए थे उसमें ब्रिटीस की हुकूमत थी जिससे कि उन्होंने भारत में गोल्ड माइनिंग के लिए एक डैम बनवाया जिससे कावेरी डैम कहा जाता है तो इस डैम से काफी मात्रा में बिजली उतपादन की जाती थी मैं आपको बता दूँ कि तब एसिया में कुछ ही चुनिंदा देसों में इलेक्टिसिटी जैसी कोई चीज आई थी जिसमें सबसे फेमस था जापानी पावर हाउस जो की आजपास के देसों को बिजली प्रोवाइड करता था कावेरी डैम से इतनी ज़्यादा इलेक्टिसिटी प्रोड्यूस होने लगे कि आजपास के सहरों को भी इसका फाइदा मिलने लगा था यही वह बड़ी वज़ा है जिससे की बैंगलूरू देस का सबसे पहला बिजली संपन ने सहर बन गया था जो की फैक्ट भी है तो जैसा कि मैंने कहा कि यह लोकेशन रियल है केजी अप चेवटर टू के डैरेक्टर परसांत निल सर चाहते तो यह पूरी फिल्म वी एफेक्स स्टूडियो में भी बना सकते थे लेकिन यहाँ जो सेट तयार किये गए थे उनके पीछे काफी मेहनत लगी है और मैं आपको बता दू कि केजी अप मुवी के कोलार गोल्ड फिल्ड के इस सेट को बनाने में 9 महिने लगे थे और 250 लोग परती दिन काम करते थे देखे गोल्ड माइनिंग के लिए साइनाइट का यूज किया जाता था पहले यहां जो आप इस जगह पर इतने बड़े विसालकाय गड़े देख रहे हो यह फिल्मेकर्स द्वारा नहीं करा गया बलकि यह माइनिंग करने से ही इतना बड़ा गड़ा बना है अब सोचो कितनी ज़्यादा साइनाइट यहां यूज किये गए होंगे यहां तक इस जगह पर साइनाइट के पहाड भी बन गए है और उसकी धूल से फिल्मेकर्स और क्रू मेंबर्स को काफी ज़्यादा परिसानी का सामना करना पड़ता था तो आप लोगों ने यहां जाना कि केजी अप चेप्टर 2 को बनाने में कितना हाड वर्क लगा है केजी अप चेप्टर 2 मूवी को बनाने में लगे हाड वर्क के बारे में आप लोगों ने तो जान ही लिया जाद से जाद आप लोग सेयर करो ताकि और भी लोगों को पता चल सके कि ये फिल्म कितनी मुश्किलों से बनी है ठैंक्स फूर वाचिंग मिलते हैं एक सांधार वीडियो में अपना ख्याल लखिए टेक कियर बाई बाई